Hello Friends, Welcome to your own channel Daily Community तो आज हम देखेंगे Natural Yes के जो मार्ट के जो futures market में जिसरे से चल रहे है community market के अंदर तो आपको उसमें किस तरह का trade लेना है अभी किस तरह का trade pattern इसके दर formation हुआ है और in future आप किस तरह का इसमें trade ले सकते हो So, let's begin तो सबसे पहले आपको जैसे पता हो कि आप trade ले रहे हो तो हमने कौन-कौन से indicators लगा है That is EMA, that is exponential moving average के अंदर हमने 21 day, 8 day, 13 day और 15 day का हमने use किया है उसके साथ-साथ में हमने RSI use किया है और MACD use किया है तो हम इन सब confirmation से अगर हमको इन सब तीनों चीज़ों में confirmation मिलता है तब ही हम इसके अंदर trade लेंगे So, सबसे पहले तो हम देखेंगे कि इसके अंदर जब RSI जो है, RSI का आपको जो moment देखने को मिल रहा है हम इसको black color कर लेंगे RSI यहां से strong इसमें आपको moment देखने को मिला है positive side पर और इस chart में क्या हुआ इसकी जो price formation है उसके अंदर भी आपको एक हलका सा uptrend देखने को मिला है बट मैं आपको ऐसा नहीं बोल रहा है कि आपको ये time पे trade लेना है उसके साथ साथ में MACD के अंदर भी blue line ने red line को तोड़ा है तो उस time ये आपको 3 confirmation जो थे वो हमको मिल गा है तो हमको enter करना है और main क्या है ये जो आपको दिखरी है line है that is exponential moving average के उपर सारी जो candles है वो भी form हो रही है तो आपको लगबग लगबग यहाँ पर trade आपको लेना चाहिए था that is execute करना था और आपको जो target है वो आपको बहुत अच्छा असा मिल सकता था although अगर समद लोग वो momentum छूट गया हो तो बट अभी भी इसके इनर क्या formation देखने को मिल सकता है तो वो भी हम बात कर लेंगे तो अभी जिस तरह से इसके लिए ट्रेड फॉर्मेशन हो रहा है तो उसके उनर से एक तरह से consolidate mode पर आगे है natural gas that is यहाँ से लेकर यहाँ तक के बीच में consolidate कर रहा है और जो उपर का जो level है वो लगबग इसने दो बार छू लिया that is first time and that is second time तो अगर समद लो यहाँ से उपर जाता है यह होगा अपना bullish trap अगर समद लो यह bullish trap हमने इधर ड्रॉ कर दिया अगर यह समद लो यह जो formation that is 210.45 का अगर यह level break करता है तो इसमें आपको bullish trend देखने को मिल सकता है अगर आपको वीडियो अच्छे समझ गया होगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like share और हमाई चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा thank you